करनाटक के बैंगलूरू में नागरिक्ता संचोधन कानून के विरोध में आयोजित ए आए माइम चीफ असदुदीन ओवैसी के रैली में पाकिस्तान के समर्थन में नारा लगा कर हंगामा मचाने वाली अमूलिया लियोना को 14 दिन की नियाएक हिरासत में भेज दिया गया है जुडिशल मैजिस्ट्रेट ने उसे जमानत देने से इंकार कर दिया इस बीच करनाटक के सीएम बीएस यदुरप्पा ने अमूलिया के नकसलियों के साथ संबंध होने का दावा किया है ये समाज में शांती और सोहर्थ के महौल को बिगाड़ने की कोशिश है जहां चैसे लोगों की भी होनी चाहिए जो इनको प्रोथसाहित करते हैं अमूलिया का नकसलियों से भी संबंध हा सजा तो होनी ही चाहिए दरसल अमूलिया ने बैंगलूरू में AI MIM चीफ असदोदीन ओवैसी के मंच पर हाथ में माइक लेकर पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाए थे नागरिक्ता संचोदन कानून के खिलाफ आयोजित रैली के मंच से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे तो ओवैसी से लेकर आयोजिकों तक के पसी ने चूड़ गए आनन फानन में नारे लगा रही लड़की से माइक चीना गया ओवैसी ने तुरंद इस पर सफाई भी दी ओवैसी ने भले ही अमूलिया के बयान से किनारा कर लिया हो लेकिन पीजेपी ने ओवैसी पर जोरदार हमला बोला है बंदुगर जब मंच के पीछे ये सिखाया जाता है तो कभी-कभी मंच के आगे हकीकत निकल जाती है जब मंच के पीछे पाकिस्तान को ओक्सिजन देने की बात होती है और मंच के आगे संविधान और तिरंगा पकड़ने का नाटक किया जाता है तो कभी-कभी हकीकत मुह से निकल जाता है इस बीच अमोलिया लियोना के पिता ने आरोप लगाया है कि चिकमंगलूरू में उनके घर पर कुछ लोगों ने तोड़ फोड़ की है अमोलिया के पिता जेडियस के स्थानिय नेता है हाला कि अपनी बेटी के बयान से वो पहले ही पल्ला जार चुके है प्योर रिपोर्ट जी मीडिया www.zhindustan.in डिजिटल वर्ड में नई ग्रांती ख़बरों की दुनिया में धमा का सबसे पहले सबसे सथी बस एक लिक खुल जाएगी पूरी दुनिया www.zhindustan.in डिजिटल वर्ड में नई ग्रांती ख़बरों की दुनिया में धमा का सबसे पहले सबसे सथी बस एक लिक खुल जाएगी पूरी दुनिया www.zhindustan.in डिजिटल वर्ड में नई ग्रांती ख़बरों की दुनिया में धमा का सबसे पहले सबसे सथी बस एक लिक खुल जाएगी पूरी दुनिया www.zhindustan.in डिजिटल वर्ड में नई ग्रांती ख़बरों की दुनिया में धमा का सबसे पहले सबसे सथी बस एक लिक खुल जाएगी पूरी दुनिया www.zhindustan.in